नमस्ते मेरी पूरी यूट्यूब फैमिली। आज हम बनाएँगे आलू के चिप्स। और आलू के चिप्स बनाना है ना बिल्कुल आसान है। इतना आसान है कि आप इन्हें देखते ही बनाना शुरू कर देंगे। अगर आपको पसंद आ जाए वीडियो हमारे दोस्तों तो लास्ट में हमारे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर देना। तो यहाँ पे देखिए, हमने लिए हैं बनाने के लिए पहले पाँच आलू। नए वाले आलू हैं ये जो आजकल आए हुए हैं। तो इनका साइज़ थोड़ा सा बड़ा लेना है, देख सकते हो मैंने जित जितने भी हमारे पास आलू थे उनमें से सबसे बड़े आलू निकाल लिए। ये देख सकते हो थोड़ा बड़ा ही साइज़ अच्छा रहेगा आलूओं का। तो इन्हें हमने ना छीलना पहले। पाँचों आलूओं को हम छील के आपको दिखाते हैं। और फिर इन्हें हम क्या करेंगे, पानी से धो लेंगे। ये देखिए हमने ना इन्हें पानी से धो लिया है। और धोने के बाद अगर आपके पास आप इन्हें चक्कू से भी एकदम पतला पतला काट सकते हो, लेकिन हमारे पास ये जो कद्दूकस है ना, इसमें भी ये एक साइड में दे रखा है चिप्स निकालने का, तो हम इसी से थोड़े पतले पतले से चिप्स आलू काट के निकालेंगे। ये देखिए इस तरीके से इतना पतला होना चाहिए। ये देखिए हमारी उंगलियाँ नीचे से साफ नज़र आ रही है। तो इन्हें हम क्या करेंगे, मतलब पानी, ये गहरे से बर्तन में पानी ले लेंगे और उसी के अंदर हम इन्हें सारे को डाल देंगे। जितने आलू हैं ना, पांचों के पांचों को इस तरीके से करके हमने पानी में डाल दिया है और अच्छे से ना इनको हल्के से हाथ से दो तीन बार धो लेंगे हम इनको, जब तक कि साफ पानी नज़र नहीं आए। और जब क्या करें कि गैस पे रख दे पानी, और ये जब तक गर्म होगा जब तक हम एक दो बार आलूओं को अच्छे से साफ कर लेंगे। तो पानी जब साफ हो जाए ना तो समझ लेना कि अच्छे से धुल चुके हैं। ये देखिए आलू को ज़ोर ज़ोर से ऐसे मसलना नहीं है, नहीं तो ये टूट जाएँगे, क्योंकि एकदम पतले हमने पीस निकाले हैं इनके। और पानी भी यहाँ पे गर्म हो चुका है और इसके अंदर हम इसको डाल देंगे। तो देखिए यहाँ पे हम इन्हें पानी के अंदर डाल देंगे और पानी लगातार गर्म होता जा रहा है। तो इसी में ये ज़्यादा हमने इन आलूओं को, इन पीस को, आलू के पीस है जो डाले हैं, ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करना है। एकदम ऐसा नहीं कि ये घुल जाए, बस ऐसा रहे कि जब हम इन्हें उठाए और सुखाए तो जैसे पीस हमने कढ़ाई में डाले हैं ना वैसे ही निकल के आए। ऐसा नहीं कि एकदम घुल जाइए वो टूट जाए। बस हल्का सा हमने इनको उबालना है।
एक दो बार ऊपर से नीचे घुमाते रहे इन्हें, क्योंकि जो नीचे वाले हैं थोड़े से ऊपर आ जाएँगे और वे भी अच्छे से थोड़ा ऊपर वाले नीचे जाके हल्का सा सॉफ्ट हो जाए। तो इस तरीके से ना आप एक उठा लेना और देख चेक कर लेना। अगर साइडों में से इस तरीके से देखिए एकदम नर, नरम हो चुके हैं ना ये देखिए इस तरीके से, तो आप इन्हें ना निकालना शुरू कर देना। तो ये अच्छे से हो जाएँगे। देखिए ज़्यादा ही नरम इनको नहीं करना होता यहाँ पे। तो अभी इन्हें हम निकाल लेंगे चेक करके एक बार और। तो ये देख सकते हो ये अच्छे से हो चुके हैं और इन्हें अब हम एक छलनी की सहायता से बाहर निकाल लेंगे। जितना पानी है इसके अंदर ही डाल रह जाएगा और अच्छे से पीस निकल के आएँगे। ये देखिए सारे निकाल के हम बाहर निकाल लेंगे इनको। ये देखिए हमने ना सारे निकाल ली हैं और एकदम निकालते ही हमने इनको धूप में नहीं रखना होता, हल्का सा हम पहले इन्हें ठंडा करेंगे। तो धूप में जाते हैं जब तक ये इस तरीके से कपड़ा बिछाएँगे हम एक, और जब तक ये थोड़े से हल्के से ठंडे हो जाएँगे। तो देखिए ये भी थोड़े से ठंडे हो चुके हैं और कपड़ा हमने अच्छे से बिछा दिया धूप में। सारा दिन ये धूप में सूखे सूख जाएँगे, एक या दो दिन की धूप लगेगी इनको। तो यहाँ देखिए मैं आलू को दिखाती हूँ। देखिए मैंने उबाल भी लिए हैं आलू अच्छे से और अब ये ठंडे भी हो चुके हैं। और जो आलू के हमने पीस जैसे निकाले थे ना वैसे की वैसे ही हैं, हमने इनको टूटने नहीं दिया है और ना ही इन्हें घुलने दिया। एकदम पानी में ज़्यादा ही घुल जाए ना और फिर एक आलू के कई कई पीस हो जाएँगे, ऐसा भी नहीं होने दिया हमने। देख सकते हो एकदम पीस आलू के जैसे हमने काटे थे ना वैसे ही निकले हैं। देखिए तो इनसे ना जब इतने अच्छे चिप्स बनेंगे एकदम बड़े बड़े से, तो इन्हें सारा दिन के लिए हम धूप में यहाँ पे सुखा के रखेंगे और बीच में हम इनको पलट भी देंगे। तो ये सूखने के बाद हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए अगले दिन ये सूख चुके हैं, हम इनको उतार लेके आए गए हैं और कढ़ाई में डाल दिया तेल। इसमें हम चेक करेंगे, इनके लिए है ना एकदम बढ़िया सा गर्म तेल होना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए इतना गर्म नहीं है तेल, फिर भी थोड़ा सा और गर्म करेंगे हम। ये देखिए एक चिप्स अच्छे से फूल चुका है। तो अब तेल हमारा ये गर्म हो चुका और इसमें हम डाल देंगे ये आलू के चिप्स।
यहाँ पे देखिए आप ना, अगर आपसे अगर एक बार ऐसे आप डाल देते हो और हम इन्हें जब निकाल लेंगे ना तो निकालते निकालते भी क्या होगा, ये ज़्यादा ही तेल जो गर्म है उसमें ज़्यादा ही ये थोड़े लाल से हो जाएँगे। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, एक साथ में तो हम इन्हें नहीं निकाल सकते ना, तो जब तक हम इन्हें दो तीन बार ऐसे निकाल लेंगे ना, जब तक तो जो लास्ट में है वो और भी लाल से हो जाएँगे। तो हम क्या करें, इस तरीके से ना एक छलनी ले ले और इसमें डाल ले और इनको हम देखिए तेल में डालते ये अच्छे से हो जाएँगे। और जब हो जाए ना हम ये मतलब जब ये चिप्स हो जाए तो इन्हें एक साथ से ऊपर उठा लेना। ये देखिए इस तरीके से, है ना, बिल्कुल आसान तरीका। नहीं नीचे से तेल से उठाने हैं, बस एकदम ऊपर छिलने को उठाओ और इनको रख दे। तो इससे क्या होगा कि जब हम इसको चिप्स को फ्राई कर रहे हैं ना तो उसी टाइम एकदम उठा लेंगे जब ये हो जाएँगे। मैं बार बार इनको निकालना नहीं पड़ेगा। ये देखिए, तो हमें तो ये आइडिया अच्छा लगा कि छलनी में रखो इसे और एक बार में डालते ही अच्छे से हो जाए और तुरंत ही इन्हें निकाल ले। तो फिर से हम डाल लेंगे जितने हमारे पास हैं ये। हम सभी इस तरीके से एकदम कुरकुरे से ये चिप्स बना के तैयार कर लेंगे। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो हमारी पसंद आ गई है तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करना। और अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए हो तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना अगर आपको ये वीडियो हमारी पसंद आ गई है तो। तो देख सकते हो चिप्स एकदम कुरकुरे बन के तैयार हुए हैं, सारे हमने बना लिए हैं। और मार्केट में से तो इतने से पैसों में जरा से चिप्स आते हैं, वो घर पे हमने देखे कितने सारे चिप्स बना के तैयार कर लिए हैं। आप इन्हें जितना खाए उतना ही बना के तैयार कर सकते हो, बाकी आप इन्हें स्टोर करके भी रख सकते हो, ये ख़राब नहीं होते, सालों साल तक ये चलते हैं।